हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Nisha Goyal, RD girls college Bharatpur. हम लोग पॉलिटिकल साइंस के BA Part -2 के पेपर में पढ़ रहे थे साम्प्रदायिकता। आज हम देखेंगे साम्प्रदायिकता की समस्या के कारण और निवारण। यह प्रश्न विशेष महत्व का है कि स्वाधीनता प्राप्ति के बाद भी भारत में साम्प्रदायिकता के तत्व क्यों दिखाई देते हैं। साम्प्रदायिकता से पूर्व अंग्रेजों ने फूट डालो और राज करो की नीति अपनाई थी, किंतु देश के विभाजन और राष्ट्रीय सरकार की स्थापना के पश्चात भी सांप्रदायिकता का रंग क्यों दिखाई देता है? इसके कई कारण देखने को मिलते हैं। नंबर एक, मुसलमानों में पृथक्करण की भावना। यह आज भी विद्यमान है और वे अपने को राष्ट्रीय धारा में शामिल नहीं कर पाए। अनेक मुस्लिम नेताओं ने स्वाधीनता के बाद इस बात का प्रचार किया कि उन्हें मुख्य राष्ट्रीय प्रवाह में शामिल होने के लिए ऐसे राजनीतिक दलों को सहयोग देना चाहिए जिनका विश्वास धर्मनिरपेक्षता, समाजवाद तथा आर्थिक न्याय में है। परंतु इन विचारों का कोई खास प्रभाव नहीं पड़ा और अनेक मुस्लिम नेताओं और संगठनों ने इस बात के लिए प्रचार किया कि मुस्लिम संप्रदाय के हितों की सुरक्षा के लिए उन्हें राजनीति में एक पृथक इकाई के रूप में भाग लेना चाहिए। जमायत ए इस्लाम ने मुसलमानों को सलाह दी कि उन्हें आम चुनावों में भाग नहीं लेना चाहिए। ऐसे ही एक दूसरे संगठन जमीयत उल उलेमा ए हिंद ने भी मुसलमानों को राष्ट्रीय राजनीति से पृथक रहने की सलाह दी। 1948 में मुस्लिम लीग ने पृथक प्रतिनिधित्व की मांग की। 1961 में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना की गई और यह प्रचार किया गया कि भारत में मुस्लिम लीग ही मुस्लिम हितों का संरक्षण कर सकती है। नंबर दो, मुसलमानों का आर्थिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़ापन। यह सच है कि अंग्रेजी काल से ही मुसलमान आर्थिक दृष्टि से पिछड़े हुए हैं। स्वाधीनता के बाद भी उनकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ नहीं हो पाई। शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े होने के कारण सरकारी नौकरियों, व्यापार और उद्योग धंधों में उनकी स्थिति नहीं सुधर पाई। आज भी उनका आधुनिकीकरण नहीं हो पाया है। इससे उनमें असंतोष बढ़ा और उनका मनोबल भी गिरा है। कभी-कभी ये असंतोष उग्र रूप ले लेता है और कभी-कभी ये असंतोष हिंसा के रूप में प्रकट हो जाता है। और इसका कारण है कि इस वर्ग में सामान्यतः विकास की ओर बढ़ने की तीव्र इच्छा जन्म नहीं ले पाई है। नंबर तीन, पाकिस्तानी प्रचार और षड्यंत्र। जब कभी भारत में हिंदू मुस्लिम तनाव की कोई छुटपुट घटना भी हो जाती है तो पाकिस्तानी रेडियो समाचार पत्र इसको राजनीतिक तूल देने का प्रयास करते हैं। वे भारत सरकार की आलोचना करते हैं और ऐसी घटनाओं को हिंदुओं द्वारा मुसलमानों का जातिवाद कहकर पुकारते हैं। पाकिस्तान ऐसा इसलिए करता है जिससे वह सांप्रदायिक भावनाओं को उत्तेजित कर सके। भारत में गरीब और अशिक्षित मुसलमान भी यह मान बैठते हैं कि पाकिस्तान उनके हितों की रक्षा करने के लिए कह रहा है। 1981 से तिरानवे के वर्षों में पाकिस्तान ने हिंदुओं और सिखों के बीच भी सांप्रदायिक विद्वेष की स्थिति खड़े करने और बनाए रखने का प्रत्येक संभव प्रयत्न किया था।
2003 से 7 के वर्षों में इस संबंध में पाकिस्तान के दृष्टिकोण में अवश्य परिवर्तन आया था, क्योंकि अब तक ये बात पूर्णतः स्पष्ट हो गई कि मार्च तिरानवे में मुंबई में बम विस्फोट की जो घटनाएँ हुई वह पाकिस्तानी षड्यंत्र का परिणाम थी और इन बम विस्फोटों का वास्तविक उद्देश्य तो हिंदुओं और मुसलमानों के बीच पैमाने पर खूनी संघर्ष को जन्म देना ही था। नंबर चार, संकुचित हिंदू राष्ट्रवाद। हिंदू धर्म मूलतः उदारता और सहिष्णुता प्रधान रहा है, लेकिन मुस्लिम सांप्रदायिकता की प्रतिक्रिया और चुनावी राजनीति के छल फरेबों ने कुछ अंशों में संकुचित हिंदू राष्ट्रवाद की स्थिति को जन्म दे दिया। इस स्थिति से संबद्ध कुछ तत्वों द्वारा कहा जाने लगा कि भारत हिंदुओं का देश है। संकुचित हिंदू राष्ट्रवाद मुस्लिम सांप्रदायिकता और ईसाई सांप्रदायिकता आदि को बढ़ावा देने का ही कार्य करता है, लेकिन यह संकुचित हिंदू राष्ट्रवाद हिंदुत्व की एक मूल धारा नहीं है। इसे हिंदू जनसंख्या के आधार बहुत थोड़े से भाग ने अपनाया है तथा इस धारा का विस्तार हो पाएगा ऐसा सोचने का कोई सबल आधार नहीं है। नंबर पाँच, सरकार की उदासीनता। सरकार और प्रशासन की उदासीनता के कारण भी कभी-कभी सांप्रदायिक दंगे हो जाते हैं। सामान्य सी घटना प्रशासन की असावधानी के कारण कई बार सांप्रदायिक दंगों का रूप ले लेती है। उन्नीस सौ चौरासी में महाराष्ट्र के भिवंडी और मुंबई में जो सांप्रदायिक सांप्रदायिक दंगे हुए और मई से जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी तक मेरठ में जो सांप्रदायिक तांडव देखा गया, उन्नीस सौ तिरानवे के आरंभ में मुंबई तथा अन्य क्षेत्रों में सांप्रदायिक उपद्रवों की जो स्थिति बनी, उसका एक प्रमुख कारण प्रशासनिक अक्षमता ही रही है। 2018 में कासगंज में भड़की सांप्रदायिक हिंसा को भी प्रशासन समय पर नियंत्रित नहीं कर सका, जिससे लोगों में असुरक्षा की भावना बढ़ी। नंबर छः, दलीय राजनीति, गुटिया राजनीति और चुनावी राजनीति। आज की परिस्थितियों में सांप्रदायिकता की समस्या का एक बहुत बड़ा कारण संकुचित और निहित स्वार्थों से प्रेरित दलीय राजनीति और चुनावी राजनीति है। यह तथ्य है कि भारत के विविध राजनीतिक दल और गुट चुनावी राजनीति को दृष्टि में रखते हुए न केवल सांप्रदायिकता को स्वीकार करते वरन उसे उभारने का कार्य भी करते हैं। इस तरह से हम ये देखते हैं कि भारत में सांप्रदायिकता के ये कारण देखने को मिलते हैं और जिसके कारण से सभी दंगों का मूल कारण राजनीतिक होता है और ये दंगे अपने स्वार्थों के लिए राजनीतिज्ञों द्वारा ही करवाए जाते हैं। अब हम देखेंगे सांप्रदायिकता के दुष्परिणाम। भारतीय राजनीति में सांप्रदायिकता के दुष्परिणाम इस प्रकार रहे हैं। नंबर एक, आपसी द्वेष। सांप्रदायिकता से विभिन्न वर्गों में आपसी द्वेष को बढ़ावा मिलता है। केवल बढ़ावा ही नहीं, वरन आपसी द्वेष का एक बहुत बड़ा कारण ही सांप्रदायिकता है। जब हिंदू और मुसलमान अपने अपने हितों के लिए एक दूसरे से लड़ते हैं तो आपस में द्वेष वैमनस्य हो जाना स्वाभाविक ही है। यह द्वेष कभी भयंकर रूप धारण कर आतंक फैला देता है, यही समाज की शांति को भंग करता है और यही समाज के सदस्यों में मारकाट फैला देता है। नंबर दो, आर्थिक हानि।
आर्थिक हानि भी होती है इसके कारण से। ना जाने कितनी दुकानें लूटी जाती हैं, ना जाने कितनी राष्ट्रीय संपत्ति नष्ट की जाती है, ना जाने कितने व्यक्ति कार्य नहीं कर पाते। इतना ही नहीं, सांप्रदायिक संस्थाओं पर न मालूम कितना धन व्यय किया जाता है। उन्नीस सौ पचासी से सत्तासी के वर्षों में गुजरात राज्य में सांप्रदायिक तनाव और व्यापक दंगों की जो स्थिति खड़ी हुई, उसके संबंध में अनुमान है कि इस दंगों ने अकेले अहमदाबाद नगर में 2000 करोड़ रुपए की हानि पहुंचाई। नंबर तीन, प्राणहानि। सांप्रदायिकता के कारण प्राणहानि भी अत्यधिक होती है। शायद ही ऐसा कोई सांप्रदायिक दंगा हुआ हो जिसमें कुछ व्यक्तियों की जानें ना गई हों। रांची, श्रीनगर, वाराणसी, अलीगढ़, भिवंडी, हैदराबाद, मेरठ और मुंबई आदि के सांप्रदायिक दंगों का उदाहरण सामने है। इन दंगों में अनेक व्यक्तियों की जानें तो गई ही, अनेक व्यक्ति घायल अवस्था में जीवन और मृत्यु के बीच झूलते रहे। नंबर चार, राजनीतिक अस्थिरता। सांप्रदायिकता का एक दुष्परिणाम राजनीतिक अस्थिरता भी है। सांप्रदायिकता वह परिस्थितियाँ उत्पन्न कर देती है या उन परिस्थितियों को उत्पन्न करने में सहायक होती है जिससे कि देश में राजनीतिक अस्थिरता आ जाती है। नंबर पाँच, राष्ट्रीय एकता में बाधा। सांप्रदायिकता राष्ट्रीय एकता की गंभीर शत्रु है। राष्ट्रीय एकता का तात्पर्य है सभी लोग आपस में एक होकर रहें, सबके हित को अपना हित मानें, जबकि सांप्रदायिकता इसके बिल्कुल विरुद्ध है। इसकी मूल धारणा है कि विभिन्न संप्रदाय के व्यक्ति अपने अपने हितों के लिए संघर्ष करें। नंबर छः, राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा। भारत एक बहुसंप्रदायी देश है। इसमें अनेक अल्पसंख्यक एवं बहुसंख्यक व्यक्ति निवास करते हैं और इन्हीं अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक के बीच जो सांप्रदायिक झगड़े और तनाव पैदा होते हैं, उनमें भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा को गंभीर खतरा पैदा हो जा सकता है। इन दुष्परिणामों के अतिरिक्त सांप्रदायिकता से देश में आर्थिक उन्नति व औद्योगिक विकास में भी बाधा पड़ी है। अन्य राष्ट्रों से भारत के संबंधों पर भी सांप्रदायिकता से बुरा प्रभाव पड़ा है। अब हम देखेंगे सांप्रदायिकता को दूर करने के कुछ सुझाव। सांप्रदायिकता मानवता के लिए गंभीर अभिशाप है और भारत जैसे देश में तो ये और भी घातक है। सांप्रदायिकता को दूर करने के कुछ सुझाव दिए जा सकते हैं, जैसे नंबर एक, सरकार को सदैव ही इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उसके द्वारा कोई भी ऐसा कार्य ना हो पाए जिसके द्वारा सांप्रदायिकता को प्रोत्साहन मिलता हो। नंबर दो, सर्वत्र इस भावना को प्रोत्साहन दिया जाए कि सब धर्मों के लोग मिलजुल कर रोज मौन प्रार्थना करें। सार्वजनिक अथवा व्यक्तिगत स्थानों पर जहां प्रार्थना आदि के कार्यक्रम होते हैं, सांप्रदायिकता के विरोध का वातावरण बनाया जाए। नंबर तीन, शिक्षा में नैतिक या आध्यात्मिक मूल्यों का समावेश किया जाए। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इस कारण किसी धर्म विशेष से जुड़ी ही शिक्षा को अनुचित समझा जा सकता है, लेकिन जो नैतिक और आध्यात्मिक मूल्यों की शिक्षा धर्मनिरपेक्ष राज्य में बहुत अधिक आवश्यक है, इसकी तत्काल व्यवस्था की जानी चाहिए। नंबर चार, सार्वजनिक जीवन के किसी भी क्षेत्र में बहुमत के आधार पर कोई प्रवृत्ति पैदा ना की जाए। सारा कार्य ऐसे ढंग से हो कि अल्पसंख्यकों को अपने अल्पसंख्यक होने का भान ही ना रहे।
नंबर पाँच, सरकार को सदैव ही इस प्रकार के कानूनों का निर्माण करना चाहिए जो कि हर व्यक्ति पर समान रूप से लागू होते हों। कानून लागू होने में किसी प्रकार के जाति, लिंग, धर्म, भाषा एवं संप्रदाय संबंधी भेदभाव नहीं होना चाहिए। नंबर छः, भारत में विभिन्न समयों पर अनेक संप्रदाय सरकार में उनके अनेक प्रतिनिधित्व की मांग करते हैं। सरकार को इन सबके इस प्रस्ताव को केवल सांप्रदायिकता के आधार पर ठुकराना होगा और उन्हें एक राष्ट्र का सबक देना होगा, क्योंकि विशेष प्रतिनिधित्व की स्थिति में भी सांप्रदायिकता को बढ़ावा मिलता है। नंबर सात, भाषा के संबंध में भी भारत सरकार को अपनी नीति ठीक करनी होगी। यह भी भारत में सांप्रदायिकता का एक बहुत बड़ा कारण है। नंबर आठ, सांप्रदायिकता का एक प्रमुख कारण दलीय राजनीति और चुनावी राजनीति है। आवश्यकता इस बात की है कि राजनीतिक दल व्यापक दृष्टिकोण अपनावें और चुनावी राजनीति के एक साधन के रूप में सांप्रदायिक दृष्टिकोण न अपनाया जाए। अंत में हम कह सकते हैं कि भारतीय राजनीति में धर्म और सांप्रदायिकता का प्रभाव बढ़ने से धर्मनिरपेक्ष राजनीति के विकास का मार्ग अवरुद्ध हुआ है। सांप्रदायिकता की राजनीति के अपने तर्क होते हैं, उनका मुख्य ध्येय संकुचित हितों की रक्षा करना होता है। यह दायित्व राष्ट्रीय नेताओं का है कि वे समुदाय के सीमित और राष्ट्र के बेहतर हितों के बीच संतुलन स्थापित करें। समुदाय के प्रति लगाव और भक्ति को राष्ट्र के प्रति लगाव और भक्ति में बदलें। यह आशा की जा सकती है कि राजनीतिक चेतना की वृद्धि और लोकतांत्रिक मूल्यों के परवान चढ़ने के साथ धर्मनिरपेक्षता का स्वरूप भी निखरता जाएगा। आज इतना ही, धन्यवाद। अगले लेक्चर में हम देखेंगे आतंकवाद।